Hello friends, welcome to FDSPharmacy। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो Pharmaceutics का चैप्टर नंबर फाइव है, Pharmaceutical Dosage Forms, उसका लेक्चर नंबर फोर है, ठीक है। इससे पहले हम, अ, ती, तीन लेक्चर बात कर चुके हैं, ठीक है। उसमें अलग-अलग Topics हम कवर कर चुके हैं और आज की क्लास का टॉपिक ये सारे हैं, ठीक है। इसमें हम देखेंगे Topical Preparations, ठीक है, और जो Ointments हैं, पेस्ट, Liniments, Lotions, Gels और Cold Cream, Vanishing Cream, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप इसके PDF note download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, FDSPharmacy dot in से, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, उसको क्या है आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस अच्छे से होगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। Topical Preparations का मतलब आपको सिंपली बताऊं, जो स्किन पे यूज़ किया जाता है, ठीक है, यानी एक्सटर्नल पार्ट एरिया पे यूज़ किए जाते हैं, वो होते हैं Topical Preparations, ठीक है। तो Topical Preparations में सबसे पहले आता है Ointments। Ointments, ठीक है, पहले हम बात करेंगे Ointments की। Ointments और the semi solid formulation. Ointments एक सेमी सॉलिड फॉर्मुलेशन होती है, कैरी मेडिकामेंट एंड और design for the topical application, यानी इसमें मेडिकामेंट होते हैं और वो डिजाइन किए जाते हैं किसके लिए, टॉपिकल एप्लीकेशन के लिए, ठीक है। टॉपिकेशन, टॉपिकल एप्लीकेशन मतलब बाहर की तरफ यूज करने के लिए, ठीक है। The ointment should be such coincidence that it can be easily rubbed on the skin, यानी जो ऑइलमेंट है इतना मतलब कॉन्सिडेंस से होना चाहिए कि उसे हम इजीली स्किन पे रफ कर चुके, रफ कर सकें, ठीक है। यानी Topical Preparations का सिंपल मतलब था कि अगर हम स्किन पे कोई चीज़ यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं टॉपिकल एप्लीकेटर, ठीक है। वहीं अगर इजीली रफ हो सके स्किन पे, ऐसा होना चाहिए ऑइलमेंट, ठीक है। The ointment base contain the medicament in solution suspension, यानी जो ऑइलमेंट बेस है ये कंटेन करता है मेडिकामेंट इन सॉल्यूशन सस्पेंशन में, और emulsion from the vehicle used as a skin protective and emollient की तरह, स्किन प्रोटेक्टिव और इमोलेंट की तरह यूज करते हैं, ठीक है। ये देखिए टाइप ऑफ ऑइलमेंट की बात करें तो कुछ हाइड्रोफोबिक होते हैं, लिप-, लिपोफिलिक होते हैं, और कुछ वाटर इमल्सिफाइंग Ointments होते हैं, कुछ हाइड्रोफिलिक Ointments होते हैं, ठीक है। प्रिपरेशन की बात करें कि ऑइलमेंट कैसे बनते हैं तो देखिए, ट्राइट्रेशन, ट्राइटूरेशन की तरह, ट्राइटूरेशन में बनते हैं प्रोसेस में, फ्यूजन में, केमिकल रिएक्शन के द्वारा और इमल्सन के द्वारा, ठीक है। प्रिपरेशन चार चीज़ों से होती है, मतलब चारे प्रोसेस, मतलब चार अलग-अलग प्रोसेस से होती है। अब इनके एडवांटेजेस की बात करें, they are easily to handle than bulky liquid dosage form, यानी इसको इजीली हम हैंडल कर सकते हैं, यानी कहीं पर भी ले जा सकते हैं, जिस, जिस तरह हम बल्कि लिक्विड डोजेस फॉर्म को ले जा सकते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट की बात करें, they are chemically more stable than the liquid dosage form, यानी ये केमिकली मोर स्टेबल होते हैं compare to liquid dosage form, ठीक है।
They are directly applied to the target area, avoid to the other body part. यानी एक और इसका एडवांटेज क्या है कि हम इसे फिक्स टारगेटेड एरिया पे लगा सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं जिस एरिया पे हमें नहीं लगाना हो, ठीक है। जैसे अगर आपको पता है कि आपको सिर्फ हाथ पे लगाना है, आर्म पे लगाना है, तो आप आर्म पे लगाओगे, पैरों पे तो नहीं लगाओगे, लेग पे तो नहीं लगाओगे ना, तो ऐसे, ठीक है। Patient sensitive to parenteral and oral route prefer ointments, यानी पेशेंट है ये सेंसिटिव होता है to parenteral and oral route prefer ointments, ठीक है। The contact time between the medicament and the applied area is in the ointments, यानी जो कॉन्टैक्ट टाइम है मेडिकामेंट और जो एप्लीकेट एरिया पे लगाना है उसका बहुत कम होता है, क्योंकि हम मतलब लगा देते हैं तुरंत, तो उसका बहुत ही कम टाइम है, ठीक है। Drug undergoes first pass metabolism on oral administration और गिवन एज ऑइंटमेंट्स, यानी ड्रग जाता है फर्स्ट, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म में ओरल एडमिनिस्ट्रेशन में, यानी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है कि पहले आपने खाया, फिर वो अब्जॉर्ब हुआ, फिर उसके बाद लीवर के पास जाएगा, वहां पे एब्जॉर्ब होगा, जब वो ब्लड स्ट्रीम में जो ड्रग है वो रिलीज होगा, तो ये होता है फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, ठीक है। तो ये ऑइंटमेंट में नहीं होगा, क्यों? क्योंकि वो तो डायरेक्ट हम लगा रहे हैं ना जिस पार्ट पे हमें जरूरत है, ठीक है। ये हो गए इनके एडवांटेजेस। अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। They are bulkier than the solid dosage form, ये बुलियर होते हैं compare to solid dosage form, ठीक है। They are less stable than the solid dosage form. और एक और बात, ये बहुत कम स्टेबल होते हैं compare to solid dosage form, ठीक है। ये दो बात है, ये सॉलिड डोजेस फॉर्म से बहुत कम स्टेबल होती है और बुलियर होती है सॉलिड डोजेस फॉर्म से, ठीक है। ये हो गया ऑइंटमेंट्स के बारे में। अब हम देखेंगे पेस्ट के बारे में, ठीक है। ये रहा पेस्ट। पेस्ट और one of the type of semi solid preparation. Paste एक सेमी सॉलिड प्रिपरेशन है, intend to be use external on the surface area of the skin, यानी एक्सटर्नल यूज के लिए किया जाता है सरफेस ऑफ the skin के लिए, in order to provide protective covering. क्यों? क्योंकि प्रोटेक्टिव कवरिंग प्रोवाइड कर सके, ठीक है। और प्रिपरेशन कैसे होती है? ट्रिटुरेशन मेथड से और फ्यूजन मेथड से, ठीक है। सपोजिटरी, सपोजिटरीज एंड पेरिसेसिस। देखिए सपोजिटरीज और defined as medicated solid और semi solid dosage form from meant for insertion into the body cavity like rectum, vagina और यूथरस, यूरेट्रा। यानी सपोजिटरी वो होते हैं जो मेडिकामेंट सॉलिड कंटेन करते हैं या सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म होते हैं जो इनेट कर दिए जाते हैं बॉडी कैविटी में, जैसे रेक्टम में, वेजाइना में, यूरेथ्रल ट्रैक में, ठीक है। When insert into the body this dosage form melt, disintegrate और डिसॉल्व the body temperature. यानी ये क्या करते हैं, जब हम इन्हें इन, इनर्ट कर लेते हैं, इनर्ट कर लेते हैं तो बॉडी के अंदर ये जाके क्या होता है, डोजेस फॉर्म मेल्ट हो जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है, डिसॉल्व होता है एट the body temperature पे, ठीक है। अब बात करते हैं पेरेसेसिस और the solid medicament preparation design for the inserted into vaginal where the melt और डिसॉल्व। यानी जो पेरेसेसिस है ये भी मेडिकल प्रिपरेशन है, डिजाइन किया गया है, इंसर्ट टू वेजाइना में इसे डाला जाता है, फिर मेल्ट होता है, डिसॉल्व हो जाता है, ठीक है।
There are following three types, यानी तीन टाइप्स को होते हैं। एक होता है मोल्टेड पेरिसेसिस और कंप्रेस्ड और एक वेजाइनल कैप्सूल। देखिए they are the cone shaped होते हैं ये and prepare into in a similar way to moulded suppository, यानी ये कोन शेप होते हैं और प्रिपेयर किए जाते हैं similar way to moulded suppository की तरह। अब बात करें composed pessaries, they are the various shapes और prepared by compressing similar to oral tablet, यानी ये ओरल टैबलेट जैसे कंप्रेस करके बनाया जाता है सेम ऐसे ही ये बनाए जाते हैं, ठीक है। वेजाइनल कैप्सूल की बात करें, this और similar to soft gelatin oral capsule की तरह। ये कैसे होते हैं, वेजाइनल जो कैप्सूल हैं ये सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल की तरह होते हैं, different only in size and shape, खाली साइज और शेप में ही डिफरेंट होते हैं, ठीक है। मेरिट की बात करें तो इम्प्रूव्ड एंजाइमेटिक ड्रग स्टेबिलिटी, यानी ये इंप्रूव करता है एंजाइमेटिक ड्रग स्टेबिलिटी को। Avoid hepatic first pass metabolism, यानी ये फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को अवॉइड करता है। हाई ड्रग लोड होता है और लिम्फेटिक डिलीवरी देता है और कांस्टेंट एंड स्टैटिक एनवायरनमेंट में patient and patient with swallowing difficulty, यानी पेशेंट को डिफिकल्टी भी नहीं होती है स्वेलो करने में, ठीक है। अब डीमेरिट की बात करें तो पेशेंट अपीयरेंस एंड कॉम्प्लियंसेस, यानी पेशेंट को अपीयरेंस करने में और कॉम्प्लियंसेस होती है, ठीक है। Potential for non specific drug loss, limited fluid in rectum and formulation and expensive भी ये होती हैं, ठीक है। अब टाइप ऑफ सपोजिटरी की बात करें तो रेक्टल सपोजिटरी होती है, वेजाइनल सपोजिटरी होती है, नेसल वो से एयर कोन्स होते हैं, ठीक है। ये सारे तरीके के होते हैं और बनती कैसी हैं वो देखिए। Can be preparing in the following three methods, यानी इन थ्री मेथड से किसी भी तीन मेथड से बन सक किसी भी एक मेथड से बन सकती है। जैसे हैंड रोल मेथड हो गया, हैंड मोल्टिंग हो गई, या कंप्रेसिंग मोल्टिंग हो गई, या फ्यूजन मोल्टिंग, हॉट प्रोसेस भी बोल सकते हैं हम इसे। तो इन तीनों में से किसी एक प्रोसेस से बन सकते हैं सपोजिटरीज। अब बात करते हैं Liniments में, ठीक है। Liniments और the liquid और semi solid dosage form applied in the friction over the unbroken skin, यानी जो Liniments हैं ये लिक्विड है या तो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म होते हैं जो अप्लाई किए जाते हैं फ्रिक्शन ओवर अनब्रोकन एरिया, ठीक है। अनब्रोकन एरिया पे ये लगाए जाते हैं, ठीक है। They can also be applied on ling lint और एनी अदर सूटेबल मटेरियल, यानी ये लिंट पे भी और अदर सूटेबल मटेरियल पे भी लगा सकते हैं, ठीक है। Which is then placed should be scratch free, यानी इसे प्लेस किया जाता है स्क्रैच फ्री और else uneven surface on the affected area पे, ठीक है। Liniments और इधर ही सोप सोल्यूशन और इमल्सन, यानी जो Liniments होते हैं इधर या तो सोप सोल्यूशन होते हैं या इमल्सन होते हैं, ठीक है। यूज ऑफ ऑयल और soap base in formulation facility the easy of application and massage, ठीक है। यानी यूज ऑफ ऑयल का या सो, सोप का बेस इन फॉर्मुलेशन में इजी होता है कि एप्लीकेशन एंड मसाजिंग में, ठीक है।
प्रिपरेशन की बात करें तो the nature of individual ingredient present in the formulation determine the method employed to prepare in liniments, ठीक है। Therefore, the method used to prepare solution, suspension और emulsion can be employed for the preparing liniment also. यानी जो मेथड लगते हैं सॉल्यूशन और सस्पेंशन और इमल्शन बनाने में, वही मेथड लगता है Liniments बनाने में भी, ठीक है। अब बात करते हैं Lotions की। लोशन और द लिक्विड प्रिपरेशन सेम, ये भी एक लिक्विड प्रिपरेशन है, intend to applied external on broken skin, यानी ये ब्रोकन स्किन पे लगाई जाती है एक्सटर्नल विदाउट फ्रिक्शन, ठीक है, विदाउट फ्रिक्शन लगाई जाती है। और सेकंड पॉइंट देखें, they possess low medium viscosity, इसमें लो मीडियम वाइसोसिटी होती है। They are formulated as oil in water और वाटर इन ऑयल इमल्शन, यानी ये या तो ऑयल इन वाटर या वाटर इन ऑयल इमल्शन में ये फॉर्मुलेट किए जाते हैं। Absorbent material like gauze and cotton wool is soaked in lotion and then directly applied over the affected skin, यानी ये क्या करते हैं, जो एब्जॉर्बेंट मटेरियल है उसको लेते हैं, जैसे गोजिया हो गया या कॉटन वूल हो गया, सोक करते हैं उसमें लोशन में, उसके बाद डायरेक्ट अप्लाई करते हैं जहाँ अफेक्टेड स्किन पे हमें अप्लाई करना है, ठीक है। Lotions provide local cooling, soothing action as they are incorporate with और प्रोटेक्टिव अल्कोहल, यानी जो लोशन है ये प्रोवाइड करते हैं लोकल कूलिंग और शूटिंग और एक्शन जो चाहिए इनकॉर्पोरेट प्रोटेक्टिव अल्कोहल के लिए, ठीक है। Some lotions provide antiseptic action, यानी कुछ Lotions होते हैं जो एंटीसेप्टिक एक्शन भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कैलामाइन लोशन हो गया, ठीक है। Lotions are either applied directly on the skin और applied on a dressing with further covered with waterproof dressing, thus reduce evaporation, यानी लोशन को या तो हम डायरेक्टली स्किन पे लगाते हैं या कुछ ड्रेसिंग के साथ लगाते हैं जिससे कि वाटरप्रूफ ड्रेस हो वो रेड्यूस कर सके एवोपरेशन को, ठीक है। ये सारे Lotions हैं, देख सकते हो आप, ठीक है। प्रिपरेशन की बात करें तो हाई स्पीड मिक्सचर और होमोजेनियस और use to triturate the ingredient and form a smooth paste to which the left over liquid phase is carefully added, ठीक है। एग्जाम्पल की बात करें तो कैलेमाइन लोशन है, finally divided into insoluble solid and held into permanent suspension in the presence of suspension agent, ठीक है। Those chemical interaction in the liquid, for example freshly prepared white lotion हो गया विदाउट एनी सस्पेंशन एजेंट। अब ये तो हो गया क्या लोशन। अब हम देखते हैं जेल्स, ठीक है, या जेलिस। जेलिस और द सेमी सॉलिड जेल्स होते हैं ये, ठीक है, ये सेमी सॉलिड जेल्स होते हैं हैविंग सस्पेंशन कंट्रोल इधर स्मॉल इनऑर्गेनिक पार्टिकल और large, large inorganic, large organic molecules, ठीक है। जेल्स एक तो सेमी सॉलिड जेल्स होते हैं, ठीक है, और हैविंग सस्पेंशन कंटेन, इसमें सस्पेंशन कंटेन होता है स्मॉल इनऑर्गेनिक पार्टिकल या तो large organic molecule interrupted by a liquid, ठीक है। टाइप्स ऑफ जेल्स की बात करें तो मेडिकेटेड जेल्स होते हैं, लुब्रिकेंट होते हैं और मिसलिनियस जेल्स होते हैं, ठीक है, ये देख सकते हो आप।
ठीक है, जेल्स के बारे में इतना ही था। जेल्स और ट्रांसपेरेंट होते हैं, ट्रांसुलेंट होते हैं और नॉन ग्रेसी होते हैं और semi solid gels meant for external application के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं Cold Cream के बारे में। Cold Cream और वाटरी, वाटर इन ऑयल और oil in water type emulsion, यानी ये Cold Cream है ये या वाटर इन ऑयल है या oil in water type emulsion है, ठीक है। एडेड विथ सर्टन फैट, यानी इसमें कुछ फैट ऐड किया जाता है, generally bee wax and perfuming agent, ठीक है। दिस और applied on the skin to provide smoothness and removal mask makeup, यानी ये अप्लाई किया जाता है स्किन को प्रोवाइड करने के लिए स्मूथनेस एंड रिमूव, अ, मेकअप के लिए, ठीक है। Cold Cream और named so due to cooling effect the impact on application, यानी इसे Cold Cream क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये कूलिंग इफेक्ट देता है जहाँ पे हम लगा रहे हैं, ठीक है। कुछ आइडियल प्रॉपर्टीज देखें Cold Cream की। It should have a low sensitive index, यानी इसकी लो सेंसिटिव इंडेक्स होना चाहिए। It should be elegant in appearance, elegant होना चाहिए अपीयरेंस में, और नॉन डिहाइड्रेट होना चाहिए। It should provide smooth texture उसको देना चाहिए। नॉन ग्रेसी और नॉन स्टेनिंग होना चाहिए। कॉज इरिटेशन टू स्किन, यानी कोई इरिटेशन कॉज नहीं करना चाहिए स्किन को। It should not alter the member और स्किन फंक्शन, यानी कोई स्किन फंक्शन और मेंबर फंक्शन को अल्टर नहीं करना चाहिए, यानी कोई चेंजेस नहीं आनी चाहिए उसमें। It should be miscible with skin secretion, ये मिसेबल हो सकती है स्किन सीक्रेशन के साथ, ठीक है। अब देखते हैं vanish cream. Vanish cream is also known as a day cream as they are applied in the day time, यानी वैनिश क्रीम को हम डे क्रीम भी बोल सकते हैं, क्यों? क्योंकि उसे हम डे अप्लाई करते हैं डे टाइम में, ठीक है। This cream provide emollient and protective action to the skin against environmental condition, यानी ये क्रीम है ये प्रोवाइड करती है एलोमेंट और protective action to the skin against environmental condition में, ठीक है। By forming a neither greasy nor oily semi ocular residental film, ठीक है। वैनिश क्रीम और oil in water type emulsion, यानी जो वैनिश क्रीम है ये oil in water type emulsion है, ठीक है। प्रॉपर्टीज की बात करें तो it should have high melting point होना चाहिए। It should pure white in colour, white होना चाहिए, pure white in colour. It should possess a very slight odour, इसमें वेरी स्लाइट ऑर्डर होना चाहिए। It should have less amount of iodine, इसमें आयोडीन भी बहुत कम अमाउंट में आयोडीन होनी चाहिए, ठीक है। प्रिपरेशन की बात करें तो इसमें ये सारे डालने पड़ते हैं, देखिए इतने इतने परसेंटेज, ठीक है। सबसे पहले जो स्टेराइल है ऐसे इसे मेल्ट करेंगे by heating with water bath, ठीक है। उसके बाद पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इसमें डिजोल्व करेंगे, पहले इसको मेल्ट करेंगे, इसको डिजोल्व करेंगे इन वाटर में एंड ग्लिसरीन is added, उसके बाद ग्लिसरीन ऐड करेंगे and mix it heated 75 degree. इसके बाद हम मिक्स करेंगे 75 डिग्री टेम्परेचर पे। This heated mixture is slowly added to the melting ceric acid, यानी इसके बाद हम इसे क्या करेंगे, इसे हम सेरिक एसिड में डालेंगे विथ कांस्टेंट स्टीयरिंग, यानी हिलाते हुए।
The obtained mixture is maintain at 40 degree Celsius, यानी जो हम सॉल्यूशन यानी जो मिक्सचर हमको मिल रहा है उसे हम 40 डिग्री सेल्सियस पे मेंटेन रखेंगे। एडेड विद सूटेबल परफ्यूम, उसमें हम सूटेबल परफ्यूम उसमें डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद वो बन के तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने क्या क्या देखा देखिए, यानी आज की क्लास में हमने वो सारे देखे जो Topical Preparations यानी जो स्किन पे अप्लाई करने के लिए, एक्सटर्नल अप्लाई करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। ऑइंटमेंट देखा, पेस्ट, उसके बाद हमने देखे Liniments, Lotions, Gels, Cold Cream, Vanish Cream, ठीक है। अगर आप इसकी PDF note Download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो FDSPharmacy dot in से, और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे आप डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, उसके क्या आपको एग्जाम की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। Thank you for watching the video.